अच्छा कैसे क्या हुआ है आपके साथ?
हमारे सर छः साल पहले operation भई रहे।
हाँ।
आ ई छः साल के बाद ई operation कइला के बाद बेटी भइल।
अभी हम मौजूद है गोपालगंज के कुचायकोट में, जहां पे एक ऐसी अजूबा घटना हुई है जिसको सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। इसको चमत्कार कहें या डॉक्टरों की लापरवाही करें, नसबंदी होने के बाद भी एक बच्ची का जन्म हो गया है। देखिए हमारे साथ एक परिवार है जो जिसका दिन जिनके जो है दो बेटा है, एक बेटी है और एक बेटा है और फिर तीसरा बेटी हो गई है। क्या नाम हुआ आपका?
सोनी देवी।
अच्छा कैसे क्या हुआ है आपके साथ?
हमारे सर छः साल पहले operation भई रहे।
हाँ।
आ ई छः साल के बाद ई operation कइला के बाद बेटी भइल। बताई हम गरीब गुरबा आदमी हम कहाँ से बच्चा पालेम सन दुइएगो नहीं से पला त तीसरका कहाँ से पले।
हाँ। हाँ। अच्छा कहाँ पे operation हुआ था?
हाँ। कुचायकोट।
kuchaykot में।
हाँ।
कब? छः साल पहले।
छः साल पहले हाँ।
अच्छा ये कौन बचा इसको होने के बाद?
ई ई लड़की।
हाँ।
हाँ।
ये बेटी है।
हाँ।
देखिए डॉक्टरों की लापरवाही आजकल बिहार में सबसे ज़्यादा जो है भ्रष्ट doctor हैं। देखिए छः साल बाद फिर बच्चे का जन्म हो गया और ये लापरवाही के चलते इन परिवार वालों का ज़िंदगी जो है बर्बाद हो रहा है। और आज एक तो कमाने वाले एक आदमी है और देखिए दो बच्चे को पाल रहे हैं, फिर तीसरे को कैसे पालेंगे। और इन्होंने जो नियम चल रहा है कि दो ही बेटा दो ही पालना है और उसका देखिए दो बच्चे हैं और फिर भी डॉक्टरों की लापरवाही के कारण तीसरा बच्चा भी पैदा हो गया है। क्या नाम हुआ आपका?
राकेश तिवारी।
कैसे क्या हुआ है आपके साथ?
सर हमारे साथ हुआ था कि हमारे एक लड़का था पहले से और एक लड़की थी।
हाँ।
कुचायकोट में हमारी लड़की हुई कुचायकोट स्वास्थ्य कार्यालय में।
हाँ।
और हमारे लड़की के समय मैंने बोला operation कराने के लिए आशा से राय लिया था।
हाँ। हम्म।
आशा बोली थी कि यहीं कुचायकोट में बच्चा भी हो जाएगा और वहाँ नसबंदी भी आप करा लोगे।
हम्म। हाँ।
मैंने बोला ठीक है। उसके बाद तीसरा महीना पाँच तारीख को हमारी लड़की हुई और बारह तारीख दो बारह तीन दो हज़ार सोलह में जाकर नसबंदी हमने करवाया था।
हाँ।
ठीक है। नसबंदी करवाने के छः साल, साढ़े छः साल आज हो रहा है, हमारी फिर एक बच्ची हो गई है।
हम्म।
और ये बताइए, ये बच्ची को हमारे दो
नसबंदी कराने के बाद भी एक बच्ची हो गई है।
जी, नसबंदी कराने के बाद भी बच्ची हुई है एक।
हम्म।
अब पहले से ही तो दो हमारे बच्चे थे, हम जो सरकार नियम कानून निकाले थे, उस नियम कानून का पालन करते हुए भी हमने नसबंदी कराए थे।
हाँ।
नसबंदी कराने के बाद मैं ये पूछना चाहता हूँ सरकार से, हमारे प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री जो भी है हमारे देश का, उनसे ये पूछना चाहते हैं कि ये कैसे लापरवाही हो सकता है?
हाँ।
ये doctor है, ये क्या है, झोला छाप है, कैसे हैं, ये कैसे इतना बड़ा लापरवाही कर सकते हैं?
तो आप सरकारी में ना कराए थे operation?
जी, सरकारी कुचायकोट कार्यालय स्वास्थ्य कार्यालय है।
हाँ। तो sarkari doctor तो पढ़ लिख कर आते हैं।
अब पढ़े लिखे हैं या कैसे हैं सर, ये तो नहीं बता सकते हैं।
हाँ।
हम तो जानते हैं कि doctor है, वो कैसे है वो तो वही बता सकते हैं ना। किए हैं वही तो operation तो वही किए हैं, हम तो नहीं किए हैं।
अच्छा इसको चमत्कार मानते हैं कि डॉक्टरों की लापरवाही?
इसमें चमत्कार वाली क्या बात है, ये तो सारा सर दिख रहा है कि ये लापरवाही से हुई है, ये लापरवाही है, doctor की लापरवाही है।
हाँ। अच्छा doctor क्या बोल रहा है?
doctor तो सर यहाँ है नहीं, वहाँ यहाँ से उनका ट्रांसफ़र हो चुका है।
हाँ।
हमने, हमको मिला है ये, हमारे लड़की जब हुई ये जन्म प्रमाण पत्र हुआ और जो नसबंदी हुआ था उसका कोई सर्टिफिकेट, कोई कागज़ कुछ नहीं मिला है, सिर्फ प्रमाण पत्र मिला है मेरे लड़की का।
हाँ। हाँ।
और हमने कागज़ जब मांगा उनसे तो बोल रहे हैं कि जो सर operation किए हैं वही देंगे।
हाँ।
अब बताइए हम कहाँ उनको जाए खोजने। इस समय हमारा लड़की पाल पालना भारी हो गया है, अब उनको ढूंढते रहे हैं। बताइए।
अच्छा, कहाँ कहाँ आप दौड़ चुके हैं और करते क्या हैं?
सर हम मजदूर आदमी हैं, मजदूरी करते हैं, ठीक है, ढाई सौ तीन सौ रुपये पे मजदूरी करते हैं।
हाँ।
और हमने दो बार hospital में तीन बार चक्कर लगा चुका है, हमें कागज़ देने से मना, साफ मना कर रहे हैं कि कागज़ नहीं है हमारे पास।
देखिए इनके एक बेटा है और एक बेटी है, फिर भी और ये लोग नसबंदी करा दिए और आज दर दर ये लेकर भटक रहे हैं, लेकिन कोई भी इन पे ध्यान नहीं दे रहा है और डॉक्टरों का लापरवाही जो है दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है। और देखिए doctor के चलते एक परिवार का जीना हराम हो गया है। क्या कहें, दो बच्चे हैं फिर तीसरे को कैसे पालेंगे। ऐसे चलती रहे तो आने वाले दिन में डॉक्टरों पर से साफ विश्वास लोगों का हट जाएगा। और देखिए doctor का काला करतूत, देखिए इनका बच्चा दो है फिर एक बच्चा पैदा हो गया। अच्छा, ड- नर्स जो है वो क्या बोल रही है?
वो क्या बोल रहे हैं? वो बोल रहे हैं कि आप जो कहेंगे हम करेंगे।
हाँ, जो कहेंगे वो करेंगे।
हम्म।
तो जाकर बोली है डॉक्टरों से कि ऐसे ऐसे हुआ है?
वो नहीं गई हैं वहाँ।
नहीं गई है।
वो बोल रहे हैं कि हम जाएंगे तो हमको नौकरी से निकाल देगा।
अच्छा, नौकरी से निकाल देंगे आप जाएंगे तो, ऐसे बोल रही हैं।
हम्म। हम्म।
अच्छा, सरकार से क्या कहना चाहेंगी?
सरकार ये एकर खर्चा उठावे।
हाँ,
हाँ, ना तो ले जावे करा के आके।
ले जाओ तो आप दे दीजिएगा।
हाँ। हाँ, they them.
हाँ, खर्चा नहीं चल रहा है
ना, हम लोग हमनी से खर्चा नहीं के चला, दू तो पलाते नहीं खसन, गरीब आदमी कहाँ से खर्चा चलाई।
हाँ। देखिए एक परिवार की हालत देख सकते हैं आप लोग, तो कमेंट करके बताइए कि क्या क्या ऐसा होना चाहिए इस बिहार में कि नहीं होना चाहिए, और इस पे रोक कब लगेगा। देखते रहिए, शेयर करते रहिए। धन्यवाद।